हिए हैं कि ने अभशन हम लोग नाज आज गर रहे हैं कारिशाला में आपकी पर ले इसने अजिरा है कडिशाला आपसे जुड़ी हुई है और कारिशालां पे आप तौपिक देखी रहे हैं चुपपी थोड़ो अपे हम महीला हैं हैं बहुत सारी ईसे विशहएंधर हम शर्म कि में चुप रहां चाते हैं उसमेंjem के मारी समस्या महा बारी की जो हर महीने हम लड़ा स्त्रीयों को या या लड़किया हैं विभून-ब्स हैं मैं एक स्ट्री हूं तो इन चीजों से हमें हर महीने गुजरना पड़ता है वो दर्द वो तकलीफ ना चाहते हुए भी क्योंकि हमारा शरीर इसलिए बना और महाबारी नहीं हो तो भी लड़की समस्या में आ जाती को अधूरी होती क्योंकि महाबारी जो है स्ट्री के शरीर को ए मने खड़ा कर दूंगे तो जिसे हर माहीन हम पीरियों में होता है सम्माण ये उम्र होती है नौ से तेरा वर्ष जब एक लड़की इस अपीरिट्स में होना शुरू होती है सम्माण ये तौँ पे वियग पीरिज हमारे चार से साथ दिन तक चलते हैं किसी तो बहुत साधा कि तासre ने उसके इस श्रक्ट्टर इस पर होताँ कि चार दिन साथ से स्हांय में चुप सब्सक्राद आ कि दौ लेकिन फूर्ण है हमारी शर्ब क्या होता है कि लड़िविया कर दों थ्रीizzy asshram के अपनी तकलीफ को उफ्शी को हैं आप मैंसे बहुत सारी फार तना Hogwarts कई लड़के आई लड़के आई पेड़ दुख रहा है और मैंने सवाल पूछा था क्यों पीरिट्स में हो बही हो कि हां क्योंकि इस प्रक्रिया से हर्स्त्री गुजरती है अब उसको बहुत सारी जिसे जॉब हम लोग स्कूल आते हैं हम लोग घर में भी हैं तो हमें बहुत सारे चीजों से होकर गुजरना पड़ता है तो यह पीरिट्स जो है हमारे लिए तक्रीब दायक हो जाते हैं जब हमें परिवार का सपोर्ट नहीं मिलता उसको लेकि बहुत सारी भ्रांतिया तो अच्छा एक चीज बताए कि हमारे शरीर से जो यह खून निकलता है वह अच इसकी प्रक्रिया क्या है एक्चुली क्या होता है हमारे शरीर में खून सर्क्यूलेट होता है ऑक्सिजन सप्लाई दाता हो सब फिर क्या होता है कि शरीर में से इसी कून का कुछ हिस्सा थोड़े थोड़े इससे में रहें कि वह हमारे गर्वाशे में एकटा हो जाता है तो तो शरीर का खुन गंदा कैसे भूँ है? वो इसलिए उन गंदा समझते हैं कि ये गंदी जगे से निको कर, तो क्या हमारा शरीर गंदा है? नहीं है, जगे भी गंदी नहीं है, कि उसी जगे से तो हम बच्चा पैदा करते हैं, और अगर किसको इस्तरी बच्चा नहीं पैता करती तो समाज में सबसे ज़्यादा तक्रीप दाएक इस्तिती में आजाती है तो यह शरीर का पुन गंदा नहीं है फिर एक चीज और है जो हम बहुत परिशान होके साथ है और इसको बड़े ही यूँ बिकार नजरिये से देख एक चीज पर आप यह सोच लीजें महावारी रेग्यूलर होना हम उरतों के शरीर को एक नौर्मल साइकल में चलाता है अगर आप यह सोचो की महावारी दर्स एक्सेंड हो जाली है एक हो का यह हूँ रहे हैं और कि हमांग फमारी भी बाहत जात होता है तो बहुत परिशान ऑप्र में नहीं पाते हैं नहीं पूझाइद दर्ग होता है जितना है जालाद उतन साम गेमारी की समय प्रद्रिया हैं अगर कोई बालिगा time से periods में होना शुरू हो जाती, 9-13 साल की उमर में, तो वो healthy कहलाती है, और अगर पहले हो जाती है 9 साल से पहले या 13 साल के बाद 14-15 साल की उमर में, तो वो समस्या में हिनी जाती है, तब समस्या हुँती है, इस पीरिट के दौरान और अगर कोई लड़की हुआ कई कई लंबे समय तक पीरिट में चार महीन है पांच महीन है तो समस्या में आ जाती है कि क्यों नहीं हमारे शरीर में क्या हो गया तो इसमें महावारी एक रोग नहीं है और समस्या नहीं है इसके बार बहुत सारी चीज़े हैं हमें जब हम महावारी में होते हैं 99% परिवार की में कह सकती हूं कि स्थ्यों को खाना नहीं बना दिया जाता है व इधितने के पानी को हाथ लगाती कूण को फॉपर से पाणिंऋ दिया जाता है टो अधर को ब्रहार नहीं है वे चुभ चुभ लां जैसे g- Martha यह अगर 2-3 गंढ़ चार गंढ़ दो दिन आप यूरीन नहीं चाहि개 जाते हैं तो ज fender SIM जाना जरूरी है फ्रेश होना जरूरी है नहीं कांव बीवारे में पड़ जाते हैं यह एक सारिरी प्रखिरिया तो यह फिरगन कैसे है नहीं ह्ये चीज़ गलत है हमैं यहीं चुपी तोड़नी संवाज की यही सोच तोड़नी हैं कि हम वाधीये हैं हम स्थुपर्टी में से हम्तरी हैं कि स्थिती से घुजरती है आपका सपॉट छी हमें किस्थ अगर नहीं हो तपी समस्या हो तपी समस्या है अगर लड़की दस मादब तेरा चौना बंदरा साथ यह चीज गलत नहीं है तो उसको गलत क्यों देखा जाता है रसोई में ना जाना मतलब उठ तरी आप पहले नहाओ तो वो चलो हाईजिनिक चीज है अपने आपको हम शुद्ध करते हैं हमारा शरीर शुद्ध हो जाता है टाइम टो टाइम हम पैड बदलते हैं ताकि हम शुद्ध रहें अगर आप सुबे से शाम तक पैड नहीं बदलेंगे तो थोड़ी सी इचिंग बदर हो जाती है नहाना इसलिए से दूरी कि हमारा शरीर शुद्ध रहें लेकिन इसको बिमारी समझना इसको हे द्रिश्टी से देखना ये गलत है ये कारे साला का मक्सद ही है कि ये जो चीजे हैं आप भी शुद्ध करते हैं और हकीकत तो ये ही मैं एक खुद को यह और हमारे परिवार में भी हम से करते हैं और हमारे लेवार में चैन्ट को पता चल जाए तो बढ़ी इंश्रमिद्ध की मैसूस होती यह हकीकत है तो हमें यह सोच तोड़नी है आपके जरीए यह बात हर परिवार में आज आपे आपे पचास जर्ले में आपके परिवार में आपको बेहनों से मा से डिसकस करना है कि यह चीज गंते नहीं है इसके लिए बहुत सारे चीज़ें हैं जैसे यह कहते हैं कि महावारी के टाइम लड़कियों को दूद नहीं या इस तरह की चीज़ें नहीं खानी चाहिए अरे एक तो शरीर कमजोर होता जा रहा है उसको खाने बिने की रोक लग जाती है वो इधर यूद्धर चीज़ों पर तंच नहीं करती आचार को टच नहीं करती लिए एक चीजों एक खाने का विशेश दिहान करना जहीं जो क्योंकि हमारा शरीर फूर को फूर लॉस्ज करता है तो हमारा शरी कमजोर होता है इसके अलावा बहुत सारे आर्मोनल चेंजिसस करते तो बिसको हैं तो लड़किया कमजूर महसूस करती है, फिर थोड़े दिन तो कई-कई लड़कियों को तो बेहोशी आ जाती है, क्योंकि वो पुरा खाती नहीं है, उनका हिमोग्लोबिन चेक कराएंगे, तो आट या नौ भी निकलेगा, जबकि एक स्वस्त स्त्रीम है, बारा से उंपर होन खाना टाइम टूट, टाइम के खाना है, ताकि हमारे शरीर में ताकत बनी रहे, फ्रूट्स में आप एपल ले, एपल जूस ले, अनार खाएं, उससे क्या खून के सप्लाई जादा होती है, फिर एक चीज ये बताओगी, जैसे महीना जो हम गिनते हैं, वो किते दिन का गि अठाइस दिन होता है, पहला दिन पीरिट का से लेके अगले पीरिट था है, अठाइस दिन काउंट होता है, जब और प्रेगनेंट होती है, तो तो क्या होता है, वो देट बताती है, उस देट से उसकी प्रेगनेंसी काउंट होती है, तो हमारे पीरिट का देट, फर्स दे और अगला महिना हमारा महिना 28 वे दिन खतम होगा, 29 वे दिन वाफस, अगर नॉर्मल इंसान है, नॉर्मल हम लेडीज है, स्वस्त हैं, तो 28 या 29 वे दिन हम पीरिज में दुबारा हो जाएगी, अगर पहले होते हैं, चलो 2-1 दिन तो उपर नीचे चलता है कि हमारा शरीर कई खान पान के साब से उपर नीचो हो जाता है, लेकिन अगर या तो 14-15 दिन बीस दिन में हो जाएं, तो भी समस्या, और अगर टाइम जादा निकल जाएं, तो भी समस्या, क्योंकि वो खून हमारी शरीर में उट्रूस में खटा होता रहता है, और वो फिर एक दिन जब भी भी जब भाय कर दर्ध होता है, तो यह बायोलोजिकल प्रोसेस है, हमारा शरीर हर प्रकृरियन से गुझरवा है, बायोलोजिकल प्रोसेस है, तो इसका विशेश ध्यान रखा जाता है, फिर है कि किस तरह से आप स्वल्चता ना साथ हैं, आप मुझे यह बताएए, जब आ तो आप क्या यूज करते हैं? इसके इलावा अब आज कल मार्केट में तपड़े के पैड भी आने लगें जो दोने होते हैं बार-बार और उसको रिसाइकल आप बार-बार उसको यूज कर सकते हो उसमें एक तरह का फॉम टाइक होता है वो जो हमारा ब्लड निकलता है उसको सोक लेता है और वापस उपर तक नहीं आने देता तीन या चार पांच गंटे वो चल जाता है एक फिर उस बॉल अती है लग पूरा हमारी फैविस्टिक जैसा होता है वो पूरा रूई का गठा होता है उसको हमें अपनी वजाइना के अंदर यूज के अंदर डालना पड़ता है हाथ से और एक धादा लगा होता है दिल गवर में वो रूई खून सोक सोक के बहार नहीं निकल देत होता है तो फिर है और एक अधा है मेंस्ट्राल काप सर्च देखृत सव और बेखृत होता है और को एचुझक का तो फोल्ड करें हमार यूदी इंदर बिलडा नहीं होता है और पूरे दिल पे मौक्वला। से भार चालता है फिर उसको निकालके आप आपस लोपी यूज़ कर सकते तो हरे के अपने अपनी चॉइस जाधा दो लोग पार्ट यूज़कर दे हैं क्योंकि उनको थो करना होता है यूज किया और तो कर देना होता है तो अब आता ते आप dispose of कैसे करते हैं पहले तो यह है कि आप साफ सफ़ाई अपनी साफ सफ़ाई पीरिट के ताइम कैसे करते है एक बहुत ज़रूरी चीज़ आप टाइम से नहाएं और देखो लड़किया हो बड़ी हो सब सत्रा से उपर की हो और आने वाले कुछ सालों है तो मा भी बन होगी शर अपने आपको साफ अपने आपको साफ मतलब शरीर का हर अंग साफ नहा देवां तक पूरे शरीर को अच्छे से पानी से दूँग साबून भी जैसे आप लोग घरों में जो साबून यूज करते मैं मुझे नहीं पता लेकिन साबून आप ले माइंड सोप या अलग से और पानी के डबब में गोल के नीचे से पूरा साफ करो प्रस्ट पेसली पीरिय टाइज क्यों कि पैड रहता है वो तक एक बार ही होता कि मैं खुझली होती है वह खुझली सीली होती है क्योंकि वह घीला-घीला रहता है वं सारे जिंड गीला-गीला सा फिलिंग भले कित ब्लड को सोख ले, लेकिन वो गीला गीला लगता है, वो अपने हमें पता चलता है कि नहीं अभर गया है तो हमें चेंज करने की जुरत है, और जिनके बहुत जादा ब्लड होते हैं, वो हर दो थीन गंटे में चेंज करना होता है, नॉर्मली आप सुभ ही उस करते हैं, में वाला नाइट को चेंज करती है, ताकि कपड़े पे स्टेंस नहीं लगे, दाग वगर न लगे, क्योंकि हमें दाग लगे वे तो ऐसी कपड़े गंदेल हो जाते हैं, और थोड़ी शरम भी आती है, कोई दाग, नॉर्मल दाग में भी हमें लगता है, यार कपड़े पे अपनी पिरिये टाइम की पैंटी अलग रखी है, क्योंकि पैट स्टिक होता है, उसकी स्कीं प्रफ हो जाती है, नॉर्मन डेएमें हम सें पैंटी पहनते हैं, तो क्या क्या ही जब पैड हटता है तो रोए-Roint निकलने लगते हैं, वह रोओए जो ऐं, वह हमारी स्कीं में पीरेट खतम हो गया उसके बाद आप जगे को साफ दिजिए दो चार दिन पास दिन बाद और वहां पर कोई क्रीम वगरे लगाई है, बोरो प्लास, बोरो ली की, ताकि कही कोई रैशेज वगरे हो है, वो खुझली चली है, तो वो ठीक हो जाए, नहीं तो बड़ी बैमारी ह जाती है, क्या अंदर ही अंदर और जगे ऐसे नहीं कि अपकी से शेयर बेंगे कर सकते हैं, बता भी नहीं सकते हाथ पैर में चोट लगती तो अपन इसलिए गाइनेक्ट लॉजिस्ट होता है, डॉक्टर ही अलग होता है, तो उन से मतलब डॉक्टर तक जाने के नौबत ही और आपको भी यह करना है, अपने साथ प्रॉब्लम हो, आप शेयर कीजिए, अंदर ये अंदर गुडने से, बिमारी को भढ़ाने से बेटर है ना कि हम बात करें और सल्यूशन निकाले, कभी इचिंग हो गई, रैशे हो गए, पैड तखलीफ करना था, पैड चेंज कीजि पैड भी बहुत तरह के आते हैं, पॉटन कवरिंग वाले पैड भी आते हैं, नाइलोन जाली वाले पैड भी आते हैं, तो नाइलोन जाली वाले पैड डेफिनेटले कुझली करते हैं, आप कॉटन कवरिंग वाले पैड लीजिए, बहुत तरह के पैड आते हैं, उजो हमटाने ज़रूरी है अब यह है कि जीसे जब हम पीने में होने वाले होगे तो हमारे शरीर में कि और टॉमेटिकली चेंजेसा आज जाते हैं कि होट सारे बहुत सारे चेंज आते हैं जैसे अप फस होगे तो लड़किया जब पीरिट में होना शुरू होती है तो वह की किशोर अवस्ता होती है शुरुवात अब योदी तो लड़कियों की हाइट भी बढ़ती है इपस मोटे होते हैं आप हावास भारी होती है और हमारे जो प्राइबेट पार्ट्स हैं एरियास है वहां पर बाल निक इसका मतलब उसके स्तन दिखना शुरू हो जाते हैं तो यह एक नॉर्मल से शारिरिक चेंज है बिटा आप लड़के और लड़के बालोजी में लड़के भी बढ़ते हैं यह चीजे तो आपको तो जानकारी होना ज़रूरी है और स्किन जो है वो ऑईली हो जाती है विपल्स बगरे निकलते हैं फिर होट सारी और चीजे चेंज होती हो आप देरे-देरे जैसे महसूस की भी होगी आपने है फिर एक हमें हर लड़की में यह अचाहे लड़का की शोरह बस्ता में भी होगा तो अपने आपको वेल मेंटेन रखने की कोशिश करता है यह भी मेंचेंज है फिर हाँ एक बहुत कॉमन से चीज़ है हमारे शरील में योनी के पास बदद दोश्य होते हैं जहां से एक हम यूरीम पास करते हैं और दूसरा जहां से हमें लड़क होते हैं दोनों चीज़े एक नहीं आप हस होगी पट यू कें ट्राइट आउट आप अतने आपको इस चेक करके देख सकते हैं इसमें हसने की क्या बात है मैं खुलकर बोलों तुम करो रहा है ऐसे बहुत होड़ी ज हो जहां से हमारा बच्चा पैदा होता है व हूं युदूस होता है वो बच्चे दानी कम्बो होता है जो मैं खेर रही हूंडी बुसरा जहां से हमने भा ब्लुटिपहिए होती मारे बच्चे दानी monster अ surprising origin नहीं होती है यूरीन वाले जडिये का रास्ता हमारे सीदे यूरेटर हो जाता है जहां हमारे शरीर में अलग चीजों के लिए अलग थेलियां बनी लिए तो हमारे यूरीन की थेली अलग है यूरीन उसी में खटा होता है उसी से पतली से पाइप के रास्ते से हमारे शरीर से बार आता है तो रास्ता टूटली है लगे और बच्चे दानी का रास्ता लगे है तो बच्चे दानी से बच्चा बहाँ निकलता है इसलिए यह जानकारी को नजरूरी और यह जानकारी आपको घर में भी कोई नहीं बताएगा और इंफेक्ट आपकी मम्मी बदर को भी चीजें पता नहीं होंगी वले को इतने एक्स्पिरियंस ओल्डर है वो पूरा दी रूडी चीजों में आज भी चल रहे हैं करें गरों में चलो यह तो सरकार ने स्कूलों में गलड़कियों के लिए पैट सप्लाई शुरू अपने की योजना बना दी पैट आ रहे हैं पागी कपड़े चलता था और फिर वह गंदा कपड़ा आगे से आगे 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 बरसंबरस चलता उसके और फिर एक क्यों कि लॉजिक बताओ बात उत्तर सही है पर लॉजिक बताओ मुझे ताकि उसके जो किटाड़ों है वो सब मार जाए और कपड़ा शुठ अच्छे से साबूं से डेटर्जेंट से धो के फिर उसको दूप में सुखाना चाहिए शर्म के मारे क्या करते हैं उसको या तो सुखादी ओपर अपना पेडिकोट डाल देते हैं या सलवाय डाल देते हैं ताकि वो दिखे नहीं अरे दिखने के चक्कर में वो सीलन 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 में फिर वो जंस डेवलब हो जाते हैं आप ट्रायाउट कर सकते हैं आप एक कपड़ी को गीला कीजी नॉर्मल पाजी से उस हो आती है कि वो प्रॉपरली सूपते नहीं है तो यह तो हमारा हाजीनिक बई चीज है फिर हमारा सबसे जो यह कह सकते हो कि छुपावा और कोमल पाड़ और वहां पर हम ऐसी कंदे कपड़े को कैसे यूज कर सकते हैं इसलिए पैड का प्रचलन शुरू हुआ ताकि उसको इसको डिस्पोज आफ करने के भी बात आती है कैसे करना चाहिए बताओं जी हर साल किते ही बरसों से प्यूर्स में होते आई हो यूज करती हो कैसे स्कूलों में तो मशीन है मांग लो मशीन में जल जाता है लेकिन गरों में करते हैं और सिल नहीं जलाएक आप गंड़ा या तो ёнहीं जलने का आप उसको बं करते हैं के अंदर जो कॉटल अहीं को आ प्रपिर प्लाइए जिससे प्रज़ें नहीं हुता इस बहुत हैै उसमें इस सारी जकारती जो परियावरण को नुकसान पहुंचाती ओपन रहेगा क्योंकि बहार ऐसे डालते तो पुत्ते फाड फूड के सारा गंदिगी भी फैला देते तो गंदिगी होती फिर इससे जो जम्स निकलते वो परियावरण को गंदा करते हैं तो इससे बेटर है उसको या तो गड़ा टाल ऐा जलाना सब से बैस्ट है जलाने के लिए कि इसे एयों पजिखें ते पुराने धिब्बे होता है उस दिब्बे में जलाके लगणटांटे आग-डाल दो लिता तो फैट जल जाता है तो यह चीज भूत ध्यान रखने की चीज अब क्या होगे यह चीजे चुपाने के नहीं है इसलिए तो चुप़ी तोड़ो अपने में शरीर में अगर कहीं बिमारी है टाइम्टे पीरिट में नहीं हुए या बहुत ज्यादा ब्लडिंग हो रही है तो घर में बात करो इसके लिए डॉक्टर्स हैं मैडिसिन्स हैं गाइनिकोलोजिस् पीरोग विशेषग्य अलग डॉक्टर हैं तो उनको कंसर्ट करो यह चीज़ है बहुत ज्यादा ब्लडिंग होना भी एक तरह से समस्या है हमारे शरीर का निकल जाता है हम बिमार हो जाते हैं परिशादी में आ जाते हैं चक्कर आते हैं इतना शरीर वीक हो जाता है कि अग आपी मा से बड़ी बहन से दादी से जिस पे आपको यह बरोजाओं कि यह बीरी समस्या हपल हो जाएगी क्या सेल्यूशन मिल जाएगा सुझाव आ जाएगा उसके साथ शेयर करो यह चुपाने की चीज नहीं है क्योंकि हम शरम शरम नहीं होता है कि बहुत जादब रिड़ी होती दीरे दीरे लॉग टर्म में जाके हम वीक हो जाते हैं और यह हमारी कमजोरी कई बार नई बिमारियों और यहां तक की मृत्यू करो कि अपनी ऐसी कोई बिमारी को अपने में या समस्या को छुपाओगे नहीं बल्कि शेयर करोंगे डिसकस करोंगे और साथ ही साथ आपसे अपनी फ्रेंज या घर में प्रॉब्लम्स को मेरी जो कारेशाला इस सफ़र दभी होगी मिटा जब आप इस मैसेज को आगे जहाँ जहाँ गाओं से आईओ अपने परिवार और अपनी सहेलियों में बताओ कि इस तरीकी हमें कारेशाला हुई और हमें बहुत सारी चीजे ऐसी बताई देखो जो जो चीजे मैंने बताई है बुक हमें मिली मासिक धर कैशी शर्द क्यों शार्म करें खुल के बोलो उस इसके बाद यह सारी चीजे जो मैंने बताई महावारी कि तार्म और व्राँदियं इसमें वो सारे हैं समाज मारे साथ क्या होता है असल क्या है। उसके बाद प्रभंधन के उपायत श्चटा से से शेहत क्यों होते हैं और यह सारे यह चीज़ें ठीके टो इस तरीके से शेर करें और, important चीजे अपने में बरुफसा रखना और अपनों पे बरुफसा रखना, ताकि हमारी समस्या है, हमारी बैमारी का कारण नहीं बने और यह बिमारी नहीं बिमारी या प्रेबार, death बन जाती है, तो आप बोले, अपने साथियों, अपनी फ्रेंज के साथ, शेर क एक अभियान चलाया गया है सरकार दोरा, बूर सफना, ओके, थैंक यू,